नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. आज जो शक्ति है वो आठवीं शक्ति है माँ महागौरी का। महागौरी माँ अपने गौर वर्ण के लिए जानी जाती है, अतः इनका नाम माँ महागौरी है। महागौरी माँ की कृपा से अभूतपूर्व सौंदर्य और सकारात्मक ऊर्जा का संचार हमारे आपके जीवन में होता है। माँ महागौरी की कृपा हर तरह से शुभता प्रदान करने वाली होती है। माँ महागौरी अगर प्रसन्न हो गई तो कुछ भी जीवन में दुर्लभ नहीं रह जाता, सब कुछ सर्वसुलभ सा हो जाता है। माँ महागौरी को प्रसन्न करने के लिए आज राशि के अनुसार क्या भोग प्रसाद अर्पित किया जाए, इसकी पूरी जानकारी मैं आप तक पहुंचाऊंगा। लेकिन आपको बता दें कि आज से लेकर चार दिन अभी आप हमसे गाजियाबाद मिल सकते हैं। गाजियाबाद में मिलने के लिए कार्यालय के नंबर पर आप व्हाट्सएप करिए nine nine one zero two nine one eight five zero पर। आइए शुरुआत करते हैं अब आज के ज्योतिष दिशा का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सबसे पहले आपका पंचांग बताएं, लेकिन माँ का आवाहन कर लेते हैं, माँ हमारे सामीप्य को प्राप्त करें। या देवी सर्वभूतेषु माँ महागौरी रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। जो देवी महागौरी हैं उस देवी को बारंबार प्रणाम है, नमस्कार है। माँ की कृपा हमारे आपके जीवन में सदैव बनी रहे, इसके लिए माँ को बार-बार प्रणाम किया जाता है। आइए शुरुआत करते हैं आज के पंचांग का। चैत्र माह शुक्ल पक्ष अष्टमी तिथि दोपहर एक बजकर तेईस मिनट तक, इसके बाद नौमी तिथि का उदय।
चंद्रमा कर्क राशि में, नक्षत्र पुष्य है, पुनर्वसु के बाद पड़ता है, योग धृति, तदनुसार दिनांक 16 अप्रैल दिन मंगलवार। राहुकाल दोपहर तीन से साढ़े चार तक, गुलिक काल दोपहर बारह से एक बजकर तीस मिनट तक। राहुकाल नए और शुभ कामों के लिए शास्त्रोक्त वर्जित है, लेकिन गुलिक काल शास्त्रों के हिसाब से आप इसमें किसी भी नए और शुभ काम का आरंभ कर सकते हैं, काम आपके बन जाते हैं। तो मेष से लेकर मीन तक अब आइए चर्चा करते हैं आज के पूरे दिन के हाल का, और माँ महागौरी को क्या अर्पित करें यह भी जानना बहुत अनिवार्य है राशिगत तरीके से। आइए शुरुआत आज की भविष्यवाणी की। मेष राशि, पढ़ाई बहुत अच्छी है आज। चंद्रमा चौथे घर में आ गए, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं। आज कुछ बहुत सकारात्मक और शुभ सोचेंगे। व्यापार अनोखा है, अवसर अच्छे मिल रहे हैं। बिजनेस में चिंताओं से बाहर का अवसर मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो आज मेष राशि वालों के लिए उतार चढ़ाव कार्य क्षेत्र में बढ़ जाएगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति हर कदम पर आपके लिए सकारात्मक है। दाम्पत्य जीवन देखा जाए तो एक दूसरे के प्रति बहुत कुछ पॉजिटिव है, शुभ स्थिति है। स्वास्थ्य के मामले में लीवर की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या आज बढ़ेगी। हेल्थ में माँ महागौरी को आज क्या अर्पित करना है? माँ महागौरी को आज क्या अर्पित करना है? मेष राशि वालों को पेठे का प्रसाद माँ को अर्पित कर दें। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत छप्पन।
वृषभ राशि, चंद्रमा तृतीय भाव में है। पढ़ाई तो आज बहुत सकारात्मक है, शिक्षा में कोई दोष नहीं। शिक्षा की स्थिति उतार चढ़ाव के साथ है। व्यापार कुछ दिव्य स्थिति में है, बिजनेस की परेशानियों से बाहर आएंगे। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के थोड़ा सा सावधानी बरतने की आवश्यकता है। अचानक किसी मुश्किल की स्थिति आ सकती है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए ईश्वरीय कृपा दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता है, बहुत कुछ सकारात्मक है। दाम्पत्य जीवन देखा जाए तो पति पत्नी के साथ उतार चढ़ाव बढ़ेगा, परेशानियां आ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या, आंखों की दिक्कत और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि वृषभ है? आज माँ महागौरी को लाल चंदन में लौंग लपेट कर अर्पण कर दें। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। मिथुन राशि, द्वितीय भाव का चंद्रमा है। पढ़ाई में तो आज कुछ बड़ा और सकारात्मक अपने आप होगा। व्यापार कई तरह से उतार चढ़ाव बढ़ा रहा है। बिजनेस पर बहुत कंसंट्रेट करें। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को आप बेहतर परिणाम तक लेकर के जाएं। सरकारी क्षेत्र उलझन पैदा करेगा। गवर्नमेंट सेक्टर सावधानी बरतें। दाम्पत्य जीवन दिव्य है, बहुत कुछ अनुकूल करेगा। स्वास्थ्य के मामले में आंखों की समस्या, लीवर की दिक्कत, बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? अपने कंठ पर हल्दी का तिलक लगाकर माँ महागौरी को शहद अर्पित कर दें। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन।
कर्क राशि, चंद्रमा आपकी ही राशि में है। आज शिक्षा के लिए बहुत कुछ सकारात्मक कर ले जाएंगे। पढ़ाई में किसी तरह का दोष नहीं। व्यापार आपके लिए कुछ बेहतरीन है। बिजनेस में बहुत अच्छा अनुकूल परिणाम मिल रहा है। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज कुछ नुकसान देने की स्थिति में है। सरकारी क्षेत्र कुछ अनोखा परिणाम देगा। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता है। दाम्पत्य जीवन बहुत दिव्य है। पति पत्नी के बीच तालमेल बहुत शुभ है। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या, लीवर की प्रॉब्लम, आंखों की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने हाथों से आज किसी मिट्टी के बर्तन में शहद और काले तिल माँ को अर्पित कर दें। शुभ रंग आपके लिए गुलाबी, भाग्य प्रतिशत तिरपन। सिंह राशि, द्वादश स्थान के चंद्रमा का प्रभाव, पढ़ाई में अनुकूल स्थितियां हैं। शिक्षा बहुत अच्छी है, शिक्षा में कहीं किसी तरह का दोष नहीं। व्यापार आपके लिए अनुकूलता के साथ आज पॉजिटिव परिणाम दिखाएगा। बिजनेस की चिंता कदापि न करें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए उलझन पैदा कर रहा है, परेशानियां बढ़ रही हैं। थोड़ा सोच समझकर निर्णय लीजिए। सरकारी क्षेत्र सकारात्मकता दे रहा है। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो आज पति पत्नी के साथ तालमेल बेहतर करने का थोड़ा सा प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द की शिकायत और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। आज सिंह राशि वाले माँ महागौरी को रामदाने का प्रसाद अर्पित कर दें। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। कन्या राशि, एकादश का चंद्रमा आज प्रभावी है। पढ़ाई खूब स्मूथ है, चूंकि सात सातवीं दृष्टि इसकी पंचम भाव पर रहती है, तो आज शिक्षा तो बहुत अच्छी करेंगे आप। व्यापार में आज कुछ सुधार अपने आप आएगा। बिजनेस की चिंता कदापि न करें। प्राइवेट सेक्टर में संतुलन बनेगा। सरकारी क्षेत्र को लेकर के थोड़ा सावधानी बरतें। दाम्पत्य जीवन पति पत्नी के सानिध्य में अप डाउन अप डाउन आज बढ़ सकता है।
स्वास्थ्य अनुकूल है, अवसर अच्छे मिल रहे हैं, स्वस्थ महसूस करेंगे। क्या उपाय करना चाहिए आज कन्या राशि वालों को? आज माँ महागौरी को अपने हाथों से कोई मौसमी फल प्रसाद रूप में अर्पित कर दें। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत 50। तुला राशि, दसम में चंद्रमा का प्रभाव रहेगा आज। पढ़ाई बहुत अनुकूल है, संतुलन बनेगा आज। पढ़ाई में आज कुछ बहुत कुछ पॉजिटिव होगा। व्यापार परेशान कर रहा है, अच्छी अच्छी स्थिति नहीं है। प्राइवेट सेक्टर में परेशानियों से बाहर निकलने का अवसर मिलेगा। सरकारी क्षेत्र को बेहतर करने के लिए मेहनत करना पड़ेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में आज वर्कलोड बढ़ेगा, आज काम में मन कम लगेगा, प्रेशर रहेगा। दाम्पत्य जीवन थोड़ा सा संतुलन बनाने का प्रयास करिएगा, बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। सातवें से चौथे में चंद्रमा है, उतार चढ़ाव बढ़ रहा है। क्या उपाय करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर अच्छा, स्वास्थ्य के मामले में हार्ट की प्रॉब्लम और लीवर की दिक्कत हो सकती है। प्रयोग के तौर पर अपने हाथों से किसी छोटे बच्चे को कुछ खाने पीने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत 58। माँ महागौरी को आज अपने हाथों से कच्चे दूध का प्रसाद अर्पित करें। चर्चा अब वृश्चिक राशि की। चंद्रमा भाग्य स्थान पर है, भाग्य में आज अभिवृद्धि होगी। पढ़ाई आज बहुत अच्छी करेंगे आप, शिक्षा में बहुत कुछ अनुकूल है। व्यापार अच्छा रहेगा, बिजनेस में शुभ फल की प्राप्ति होगी। बिजनेस में आपको जैसा आपने विचार किया वैसा अनुकूल परिणाम मिल रहा है। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को संवारने में आपको कामयाबी मिलेगी। सरकारी क्षेत्र को लेकर के जितना सजग रहेंगे उतना ही बेहतर परिणाम मिलेगा। दाम्पत्य जीवन आज सकारात्मक है, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा बन रहा है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है?
ओम माँ महागौरी देव्यै नमः कहते हुए शहद और लौंग माँ को अर्पित कर दें। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। धनुराशि, चंद्रमा का प्रभाव आठवें घर में है। पढ़ाई कई तरह से परेशान करेगी, शिक्षा बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। व्यापार परिणाम अच्छा देगा, बिजनेस में परेशान न रहें। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को बेहतर करने में आप कामयाब होंगे। सरकारी क्षेत्र को थोड़ा संभल कर चलाने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन सकारात्मक है, चीज़ें संतुलन में बनी हुई हैं। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो धनु राशि वालों को आज पेट की समस्या और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? आज माँ महागौरी को रामदाने का प्रसाद अर्पित करें। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत बावन। मकर राशि, सातवें का चंद्रमा आज परिणाम तो शिक्षा के क्षेत्र में ठीक-ठाक दे देगा। पढ़ाई अच्छी चल रही है, शिक्षा को लेकर के आप सतर्कता अनिवार्य है थोड़ा बहुत। परिणाम अच्छा मिल रहा है। व्यापार परेशान करेगा, बिजनेस को बेहतर करने का थोड़ा सा प्रयास करें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए उतार चढ़ाव बढ़ा सकता है। सरकारी क्षेत्र में बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा बैठ रहा है, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज मकर राशि वालों को जुकाम खांसी की शिकायत रहेगी। माँ महागौरी को आज हल्दी और लौंग पान के पत्ते पर रखकर अर्पित कर दें। शुभ रंग आपके लिए केसरिया, भाग्य प्रतिशत पचपन। कुंभ राशि, चंद्रमा आ गए आज छठे भाव में। पढ़ाई थोड़ा सा हिल जाएगा, पढ़ाई नहीं होगी आज, उतार चढ़ाव बढ़ेगा। व्यापार अच्छा है, बिजनेस को परेशान ना हो आप, बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी है। प्राइवेट सेक्टर में जैसा आपने विचार किया है उसके हिसाब से परिणाम मिलेगा। सरकारी क्षेत्र संतुलन में है, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा। स्वास्थ्य के मामले में डाइजेशन की समस्या और किडनी की दिक्कत होगी। क्या उपाय करना है आज कुंभ राशि वालों को? आज माँ महागौरी को किसी मौसमी फल का जूस अर्पित करें, भोग प्रसाद। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत छप्पन। अंतिम राशि मीन, जहां चंद्रमा पंचम भाव में है। संतुलन स्वतः बनेगा अपने घर के चंद्रमा के कारण। पढ़ाई टॉप लेवल पर, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं। व्यापार अनुकूल है, बिजनेस में अवसर अच्छे मिल रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के थोड़ा सा सावधानी बरतने की आवश्यकता है। चीज़ें अनुकूल हैं। सरकारी क्षेत्र को लेकर के परेशानी बढ़ सकती है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, अवसर अच्छे मिलेंगे। पति पत्नी के बीच तालमेल सेट है आज। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो पेट की समस्या, डाइजेशन की दिक्कत और जुकाम खांसी की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना है आज भैया मीन राशि वालों को? आज आपको अपने हाथों से माँ महागौरी को दूध की रबड़ी बनाकर उसमें हरी इलायची और केसर मिलाकर भोग प्रसाद लगाएं, प्रणाम करें, माँ का आशीर्वाद लें। शुभ रंग आपके लिए सफ़ेद, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। चर्चा अब आगे बढ़ेंगे और अगली सेगमेंट की तरफ बात करेंगे आज के सक्सेस की की लेकिन आपको बताएं कि आप मुलाकात कब तक कर सकते हैं, कहां पर, इसकी जानकारी हम दे देते हैं। तो आपको बता दूं कि मुलाकात का सिलसिला आज और कल परसों अट्ठारह उन्नीस तक गाज़ियाबाद में है। इसके बाद गोरखपुर सीधे। तो देख लीजिए, मिलना चाहें तो आपके पास अवसर है, मिल सकते हैं सीधे। मिलने के लिए कार्यालय के नंबर पर व्हाट्सएप जरूर कर लीजिए, नंबर आपके सामने है, मुलाकात हो जाएगी। चर्चा करेंगे अब आगे आप लोगों से शुभ स्थिति में सक्सेस की की।
सीधी हथेली पर गंगा जल, गुलाब जल लेकर अपने ऊपर छिड़काव कर लें और दिन को प्रसन्नतापूर्वक सफल होता हुआ देखें। तो भैया अब बात करते हैं आज के स्पेशल भाग्याक्षर का। मेष, जाक्षर वृषभ छोटा आ, मिथुन साक्षर कर्क, हा सिंह, पाक्षर कन्या, चा तुला, भाक्षर वृश्चिक, था धनु, गाक्षर मकर, खा कुंभ, याक्षर मीन, ठा। शुभ भाग्याक्षर है, सादे चौकोर कागज पर लिखकर अपने पास रखना है। चलते चलते दिनांक 16 अप्रैल का आयुष्मान भव। 16 अप्रैल को पैदा हुए लोगों के लिए जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। प्रयोग रहेगा 3 पीपल के पौधे कहीं लगा दें, एक माला गायत्री मंत्र का जाप करें, किसी को अपने हाथ से खाना खिला दें। आज जिनकी मैरिज एनिवर्सरी है, किसी को खाना खिलाकर कन्या की शादी में मदद का संकल्प लें। आंवले का पौधा शिवालय में लगाएं और पति पत्नी रुद्राभिषेक अवश्य करा लें। बस तो आज के इस अंक में इतना ही, हमें अनुमति दीजिएगा। कल महानवमी है और इंतज़ार करिएगा हमारे सभी चैनल्स पर एक उद्घोषणा आज होगा कल के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य santosh santoshi के आगामी कार्यक्रम: गोरखपुर 21-22 अप्रैल, पटना 23-24 अप्रैल, कोलकाता 25-26 अप्रैल, रांची 27-28 अप्रैल, रायपुर 30 अप्रैल 1 मई, नागपुर 2-3 मई, लखनऊ 4-5 मई। 6 मई से आप आचार्य श्री से गाजियाबाद में मुलाकात कर सकते हैं। इंदौर 20-21 मई, पुणे 22-23 मई, मुंबई 25-26 मई, राजकोट 27-28 मई, अहमदाबाद 29-30 मई, उदयपुर 1-2 जून।
इन तारीखों के अलावा बाकी तारीखों में आप गाजियाबाद मिलने का समय ले सकते हैं। मिलने के लिए कार्यालय के नंबर्स हैं nine nine one zero two nine one eight five zero, nine five six zero four four seven zero zero zero. आप इन नंबर पर अपना नाम और शहर का नाम लिखकर व्हाट्सएप कर दें। धन्यवाद।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रहदीप, व्यापार के लिए बुध ग्रहदीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।